ग्लोबल हंगर इंडेक्स में गिरी रैंकिंग पर राहुल गांधी ने मोधी सरकार पर जम कर निशाना साथ दिया है उन्होंने ट्विटर पर लिखा है कि भारत की ग्लोबल हंगर इंडेक्स की रैंकिंग 2014 से लगातार गिर रही है और अब ये 117 में से 102 हो गई है इस रैंकिंग से सरकार की नीतियों की भारी वफलता का पता चलता है और पियम मोधी के सबका साथ सबका विकास के खोकले दावो की पोल खोल दी है आपको बता दे कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स की लिस्ट में 117 देशों में भारत 102 नंबर पर है रिपोर्ट के मताबिक भारत की हालत एश्या के कई देशों से खराब है हमारे परडोसी देश पाकिस्तान इस लिस्ट में 94 और बांगलदेश 88 नंबर पर है तो इसी मुद्दे को लेकर राहुल गांधी ने मोधी सरकार पर हमला यहां पर बोला है पता दिया है कि सबका साथ सबका विकास की बात जिस तरह से की जाती है उसके दावे यहां पर होखले साबित होते हैं